आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा input और output devices के बारे में कि input device क्या होता है और output device क्या होता है इससे पहले कि मैं आपको previous class में बताया था कि what is CPU, CPU क्या होता है, CPU कैसे काम करता है, what is computer, computer क्या होता है और इसका कुछ parts का भी नाम बताया थे दोस्तों, और मैं syllabus के बारे में बता चुका हूँ, introduction class भी हो चुका है, लेकिन आप previous video नहीं देखें, अगर आप previous video नहीं देखें अभी तक दोस्तों, तो सबसे पहले आप previous video देख लिजिए, description में लिंक दिया हुआ है, या हमारे चैनल पर जाकर check out कर सकते हैं, playlist में सारा basic computer course का आपको पूरा information मिल जाएगा, वहां से जाकर आप सारा check out कीजिए, और पहले आप class join कर लिजी, तो चलिए आज किस video में आप से बात करूँगा, input devices के बारे में, और output devices के बारे में, ये input devices क्या होता है, और output devices क्या होता है, ये आज कि इस video में बताने वाला हूँ, तो मैं यहाँ पर कुछ लिखा हूँ, दिया हूँ, यहाँ पर define लिखा हूँ, जैसे की define यहाँ पर मैं बताया हूँ, आपको any information, any information और data sent to a computer for processing is considered input, okay, input or user input is sent to a computer using an input device, ये defines आप लोगो समझ में आ चुका होगा, कि define क्या बोलता है, कहने का मत अपलब है, input device हम उसे बोलते हैं दोस्तो, input device और device होता है, जो हम अपने computer को देते हैं, computer उसे ले लेता है, उसे input device कहलाता है, जो user, जैसे हम लोग user है, तो हम अपने कुछ भी दे रहे हैं, जैसे कि अपने keyboard से हम कुछ भी type कर रहे हैं, कुछ भी लिख रहे हैं, माल लिजी क टैप किए कीवोड किया किया CPU को दिया CPU क्या किया रिट किया उसके बात कंप्यूटर पर display हो गया तो अब ही मैं बात कर रहा हूं input device के बारे में तो input device और डिवाइस है जो भी हम अपने user जो भी अपने कंप्यूटर को को हम देते हैं या Magno के थुरू दे या जुआई स्टिक थुरू दे या लाइट पेंड के थुरू देए यह आपको इनकुट डिएग का बाईता है कि यहां पर देख़ेंग जैसे कि मैं एक हाफम पर कीबोड ठीक है ठापर मेरे पास एक की बोड़े दोस्तों है ना ओके यहां पर 1234567 कुछ भी एक नमबत लेके लेते हैं एक्षाम पर के तौर पर अप Yak की है ना यहां पर मेरे पास एक मोनीटर है किया है दोस्तों मोनीटर है ओके अब देखिए क्या मैं बता रहा हूं अब बात क्या रही है कि मैं भी कुछ भी information अपने keyboard से देते हैं देखी जैसे कि मैं यहां से अपने keyboard से टैप किया तो कहां चला गया CPU के पास चला गया जैसे कि मैं यहां पर लिखा आपको सतीज क्या लिखा दोस्तों सतीज लिखा ठीक है तो सतीज जैसे लिखा तो CPU क्या किया उसको जैसे उसके बाद क्या क्या read किया टब जाकर आपको ये डिस्पले कर देता है यहां किस पर monitor पर ठीक है ना तो देखिए जो हम अपने keyboard से कुछ भी information दे रहे हैं अपने keyboard से कुछ भी information दे रहे हैं किसको किसको CPU में CPU को मतलब CPU को क्योंग डिस्प्ले होने के लिए है ना तो यह जो हम information दे रहे हैं तो information कहां जा रहा है तो input device कहलागा और यह जो display दे रहा है यह जो उपर में दे रहा है यह तो output device कहला जाएगा यह क्या कहला जाएगा output device कहला जाएगा कहने का मतलब यह है दोस्तो कुछ भी अपने computer में हम लोग information देते हैं ओ कहला था input device जैसे कि अपने keyboard से हम 37 लिखे ओ चलागी आपको CPU में CPU रिट किया और यहां display कर दिया जैसी display कर दिया तो यह output device हो गया क्योंकि अपने keyboard से दे रहे हैं keyboard से दे रहे हैं तब तो डिस्पले हो रहा है ना इसी तरह अपने मौस से हम लोग कुछ भी किलिक करते हैं ठीक है तो किलिक करते हैं तो किलिक करने के बाद आपको वही होता है जैसे एक example दो पावर माल लीजिए तो यहां पर देखिए जैसे कि मेरे पास मौस है क्या है दोस्तों मेरे पास एक मौस है ओके और मेरे पास एक monitor है है ना ठीक है और यहां पर मेरे पास एक printer है क्या है दोस्तों printer है जैसे अपने मौस मौस से जैसे अपने मौस से हम क्या किय किसी भी फाइल को करना है तो अपने मौस्ट आपको और पूट कर दिया क्या कर दिया और पूट कर दिया तो यह कहला जाएगा यह जो आपको मैं बताया जो भी हम लोग information देते हैं CPU को क्या कहलाएगा इंपूट डिवाइज और जो आपको डिस्पेले या कुछ भी जो बाहर आएगा और पूट डिवाइज इसी तरह अपने मौस्ट से हम एक फाइल को प्रिल कर रहे हैं फाइल पर क्लिक किये फाइल पर क्लिक करने के बाद यह हमारा जो पेपर ऑठ हो गया मतलब बाहर आ गया तो क्या कहलाएगा और पूट डिवाइज कहलाएगा तो आप आज समझ चुके होंगे कि इंपूट डिवाइज क्या होता है और और पूट डिवाइज क्या होता है जैसे कि आप कुछ एक्जामपल पर मैं यहां पर बता देता औरट पीजत का कुछ एक्जामपल लिग लीजिए आप लोग जैसे के इंपूट डिवाईस को और ओडफूट डिवाईस का इक्जामपल है ना ऑफ प्लॉ प्लॉ ऑट डिवाइस का आफ डीवाईस ऑर आप डिवाइस में आप ड़ीबॉर्ड टिकिक्षाण ऑनोस पा Valerie और आपकोॉज 2009 लाइट पेन लिग ठिक ए इससुछ यह सब क्या हो गया यह सब कर आपको इन्पूड डिवाइस में यह था आपको इन्पूड डिवाइस और ऑफ यह सब क्या है यह और यहर और ऐसा डिवाइस का तो और वीडियो काफी पसंद आया तो प्लिस हमारी वीडियो को लाइक कर दिजेंगा अभी तरफ यूट्यूब चांग को सब्काइब नहीं करें तो प्लिस आयोटेुब चैनल को जुरूस फ़ाहब नीचे